पहले तो आज अहम बैठक हुई है, बैठक का मकसद क्या था और क्या कुछ तय किया गया इसमें?
भारतीय जनता पार्टी से अनुसूचित वर्ग से जुड़े हुए प्रमुख नेताओं की आज बैठक थी। आगे निकाय चुनाव आ रहे हैं, ये विषय तो था ही, लेकिन अनुसूचित जाति के लोगों पर अत्याचार की घटनाएं निरंतर वर्तमान इस कांग्रेस की सरकार में राजस्थान में बढ़ रही है। उसके लिए भी हमारी रणनीति आगे जो रहने वाली है वो हमने तय की है। धारा तीन सौ सत्तर जो हटा है उसका भी आने वाले समय में संपर्क और जागरण अभियान हमें करना है। सेवा सप्ताह जो चौदह दिसंबर और बीस दिसंबर के चौदह सितंबर और बीस सितंबर के मध्य रहेगा, उसमें भी अनुसूचित जाति वर्ग की क्या भूमिका रहने वाली है, ये कुछ विषय आज के बैठक में थे। मूल रूप से भारतीय जनता पार्टी अलग अलग वर्गों से साथ बैठती आई है, संगठन का विषय लेती आई है। आज की बैठक अनुसूचित जाति मोर्चे द्वारा आयोजित की गई थी। सभी संभागों के प्रमुख लोग इसमें आए थे। बहुत अच्छा इसमें डिस्कशन हुआ, चिंतन हुआ और जो सोशल जस्टिस की अवधारणा जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने दी है इस देश को, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास, तो उसमें चाहे कोई योजना हम ले लें, उसमें अनुसूचित जाति जनजाति के वर्गों को ऑटोमेटिक उसका लाभ मिल रहा है। ये विषय भी नीचे तक जाना है। जैसे हम प्रधानमंत्री आवास ले लें, चाहे हम मुद्रा ले लें, चाहे हम उज्ज्वला ले लें, चाहे हम सौभाग्य योजना ले लें, हर घर कनेक्शन, तो ये नीचे तक परकुलेट होनी चाहिए चीजें जो मोदी जी ने लागू की है। ये विषय आज की बैठक के रहे।
देश भर में विपक्ष आज बतौर केंद्रीय मंत्री आप इस चीज को किस रूप में देखते हैं? क्या आर्थिक मंदी से उभरने के जो प्रयास किए जा रहे हैं वो पर्याप्त?
देखिए, जब हम फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने जा रहे हैं तो ये जो विषय विपक्ष उठा रहा है उसको लग रहा है एक क्वार्टर में जी डी पी फाइव परसेंट रहेगी, उनके खुद के समय में भी कई बार पांच से नीचे गई है। हम ओवरऑल जो जी डी पी की दर है, मुझे लगता है आज के अनुमान के अनुसार सात परसेंट तक रहने वाली है। और तेजी से ये सरकार सुन रही है अलग अलग, जैसे एक ऑटो सेक्टर है जिसको लेकर के बार बार विषय आ रहा है, उसको निर्मला सीतारमण जी ने लगातार बैठकें की है। उसमें तीन विषय सामने आए, बी एस फोर से बी एस सिक्स का ये ट्रांजिशनल फेज है, इलेक्ट्रिक व्हीकल इंट्रोडक्शन का भी ये ट्रांजिशनल फेज है। ये कई विषय निकल के आए, लेकिन लगातार हम उनको उनसे भी पूछ रहे हैं। हम तो हमें तो प्रधानमंत्री जी ने यहां तक कहा कि जब मीडिया से आप मुखातिब तो मीडिया से भी पूछिए कि आप भी बता दीजिए, हम तो सब चीजें करने के लिए तैयार हैं। जब हमें फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनानी है तो कोई विषय हम छोड़ेंगे नहीं, चाहे जी एस टी के रेशनलाइजेशन का विषय हो, चाहे हमें कोई और सुविधा देने का विषय हो, चाहे एन बी एफ सी को ठीक करने का विषय हो, चाहे बैंकों की आर्थिक हालत ठीक करने का विषय हो, किसी विषय को हम छोड़ेंगे नहीं, हर विषय को टच करेंगे और उसको सुधारेंगे।
तो जो युवाओं को रोजगार की बात आती है तो पिछली बार दो करोड़ युवाओं को एक साल में रोजगार देने का लक्ष्य रखा गया था पूरे कार्यकाल में, इस बार का क्या लक्ष्य तय किया गया है सरकार?
देखिए, लक्ष्य इसमें नहीं होता है जी। एक जैसे हमने अब ये एक उद्देश्य लेकर चले फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी, अब इसको आप लक्ष्य नहीं मानोगे। हम दो हज़ार चौबीस तक, ये हमारा उद्देश्य है जिसको हम पूरा करेंगे। दो हज़ार चौबीस तक हर घर में नल, दो हज़ार बाईस तक सबको मकान, ये हमारे एक ऐसे उद्देश्य हैं जिससे देश आगे बढ़ेगा। इसको लेकर का हो सकता है हम सारे मकान दो हज़ार बाईस से पहले ही पूरे कर लें। जैसे टी बी मुक्त होना चाहिए आ, संसार, वो दो हज़ार तीस कह रहे हैं, मोदी जी कह रहे हैं हम पच्चीस तक ही कर लेंगे। पर्यावरण संरक्षण के बारे में भी सुमोटो एक्शन लेने के लिए पेरिस एग्रीमेंट ने कहा, मोदी जी ने सीधा सीधा कह दिया एस यू पी का प्रचलन, सिंगल यूज प्लास्टिक का प्रचलन हम दो अक्टूबर से इसकी जागरूकता फैलाएंगे, कम कर देंगे। तो इसको ये इसी तरह के रोजगार के अवसर भी, जब आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ठीक होने वाला है, आपका हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट सेक्टर ठीक होने वाला है, रोजगार के अवसर भी बढ़े और बढ़े भी हैं। इसमें क्या है, हमारा लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री है, वो खाली ई पी एफ ओ से जुड़े हुए लोगों के आंकड़े रखता है। बाकी बहुत से ऐसे, आपका एक मीडिया का ही मुझे लगता है एक बड़ा प्रोग्राम था जिसमें मोदी जी खुद थे, उन्होंने उनसे ही पूछा कि आपके पिछले पांच सालों में आपके यहां तो एक भी नौकरी नहीं लगी होगी, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं साहब हमारे यहां चार सौ नौकरी लगी। <laughs> खुद से पूछा।
तो तो एक डोमिसाइल नीति को लेकर के क्या आपको लगता है कि सभी राज्यों को इस चीज को प्रश्रय देना चाहिए?
ये आपने बहुत ही टेक्निकल विषय उठाया है। ये विषय चला था, एक कंसेप्ट आया था सन ऑफ सॉइल से, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का ये विषय नहीं है। भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि जो इस देश का नागरिक है उसको सब जगह रोजगार पाने का अधिकार है। ये भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट नीति है।
सर, एक अठहत्तर पाक नागरिक राजस्थान में आते हैं और भूमिगत हो जाते हैं। ऐसे ही कई बार बांग्लादेशों का मुद्दा भी उठ चुका। तो क्या जैसे आपने असम में एन सी आर वाला लागू किया, तो यहाँ भी कोई इस तरह के है कि केंद्र सरकार कुछ करेगी? क्या अठहत्तर पाक नागरिक जाना एक बड़ी बात है यहाँ से, क्या है?
देखिए, हमारे गृह मंत्री जी की अभी दो दिन पहले ही गुवाहाटी में बैठक थी, उत्तरी पूर्वी परिषद की, फिर नेडा की बैठक भी थी, और इन दोनों बैठकों में उन्होंने स्पष्ट किया कि नेशनल रजिस्टर के काम को हम पूरा करेंगे। कोई भी विदेशी घुसपैठिया की हम पहचान करेंगे, उसके लिए सिटीजनशिप बिल भी लाएंगे। ये सब बातें हमारे गृह मंत्री जी ने स्पष्ट कही, उसे आपको स्पष्ट हो ही जाना चाहिए।
भाई साहब, ये अभी गहलोत सरकार हिंदुस्तान का एक पहला ऐसा स्टेट बनने जा रहा है जहां पर अहिंसा और शांति का एक अलग डिपार्टमेंट होगा, एक जिसका विभाग होगा। और उनका इसके पीछे लॉजिक ये है कि इस समय जो माहौल बन रहा है देश का, उसमें मॉब लिंचिंग घटना है, सांप्रदायिक घटना है, आज हिंसक हो रहा है, तो चाह रहे हैं गांधी के रास्ते पर प्रदेश चले, इसलिए वो चाह रहे हैं कि अलग से अहिंसा और शांति का डिपार्टमेंट बने, ये बनाने की तैयारी है।
देखिए, ये मुख्यमंत्री जी इसमें राजनीति कर रहे हैं। जो अभी चला है एक ट्रेंड, वो चला है हैप्पीनेस इंडेक्स का। यू एन एक असेस कर रहा है कि किसी भी देश के या किसी भी प्रदेश के नागरिक हैप्पी कैसे रह सकते हैं, और हैप्पीनेस इंडेक्स बढ़ना चाहिए, उसके लिए प्रयास होने चाहिए। हमारे देश में भी प्रयास हुए। सिक्किम पहला राज्य है हमारे देश का जिसने हैप्पीनेस इंडेक्स बढ़ाने के लिए प्रयास किया, मंत्रालय खोला। बड़े राज्यों में मध्य प्रदेश एक राज्य है जिसने आनंद मंत्रालय खोला, पहली बात। पड़ोस के देशों की बात करें तो भूटान हमारा पड़ोसी देश है जिसने हैप्पीनेस इंडेक्स को बढ़ाया। हैप्पीनेस इंडेक्स बढ़ाने के लिए किसी भी सरकार को काम करना चाहिए। ये जो विषय आया ना, ये विषय राजनीति से जुड़ा हुआ विषय है। मोदी जी पॉपुलर क्यों हो रहे हैं जी इतने ज्यादा? तो कभी कोई अवार्ड वापसी का विषय आ जाता है, कभी मॉब लिंचिंग का कोई विषय लिया। ये it's a new terminology. Modi ji इस देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनका एक ही उद्देश्य है इसके अलावा कभी जो समाज में अशांति फैलाने वाली चीज, समाज में घृणा फैलाने वाली चीज, समाज में हिंसा फैलाने वाली चीज कभी भी समर्थन नहीं करते। और जब मोदी जी ने गांधी को उठा लिया, गांधी विन फिफ्टी के कार्यक्रम को हाथ में ले लिया, तो कांग्रेस से अपना धरातल जाता हुआ नजर आया। इसलिए उन्होंने ये एक कार्यक्रम हाथ में लेने का प्रयास किया। इसमें मैं कहता हूं एक राजनीति है। हम खुद दो अक्टूबर से पैदल चलने वाले हैं, डेली पंद्रह किलोमीटर, एक सौ पचास किलोमीटर पैदल चलेंगे। तो उन्होंने देखा क्या हुआ, ये तो अगुवाई इन्होंने कर ली, तब ये नए नए प्रयोग कर रहे हैं।
एक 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 एक, एक सवाल भाई साहब,
पंद्रह किलोमीटर डेली आप चलेंगे, सभी चलेंगे?
हम क्या आएगा, हम किसी प्रमुख कार्यकर्ताओं के साथ पंद्रह किलोमीटर चल के जाएंगे एक पर्टिकुलर जगह, फिर वहां एक मीटिंग करेंगे कि गांधी एक सौ पचास में गांधी की प्रासंगिकता और उसके बारे में सरकार ने जो काम गांधी को लेकर के लिए हैं, जिसमें स्वच्छ भारत अपना आप में एक बड़ा काम है। अब तो मुझे तो एक किसी कांग्रेस के नेता पे आ, मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, उन्होंने कहा आपने गांधी जी का चश्मा चुरा लिया। मैंने कहा ऐसा आप मत बोलो, ऐसा क्यों बोलते हो? स्वच्छ भारत जैसा अभियान पे भी आप कमियां ढूंढ रहे हो। भारत स्वच्छ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए भाई? हाँ, चश्मे पे लिखा हुआ है स्वच्छ भारत, तो उसे आपको तो गौरवान्वित होना चाहिए गांधी जी का चश्मा।
एक एक सवाल और एक सवाल और निकाय चुनाव और ये तमाम चुनाव आ रहे हैं, क्या आप मानते हैं दलितों पर बहुत ज्यादा अत्याचार बढ़े हैं जिसको लेकर इस बार रोष देखा जाए?
आज की बैठक में भी ये विषय था और हम ये विषय को लेकर के धरातल पे जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी इसमें पीछे बैठने वाली नहीं है। ऐसे दलितों पे अत्याचार होते रहेंगे हम बैठेंगे, ऐसा नहीं होगा। जितने भी घटनाएं हुई है उसने राजस्थान को भी शर्मसार किया।
भारत माता की जय। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। बाबा साहेब अमर रहे, अमर रहे, अमर रहे। धन्यवाद बंधुओं।
तो है, जिनका तो है, जो कांग्रेस ने पाँच साल में निकाले, लेकिन वो जानकारी नहीं होने के कारण से ये तो कहते हैं बिजली नुकसान था, जिसमें किसी भी ऐसा कोई सर्कुलर नहीं है, कोई भी ऐसा कोर्ट का फैसला नहीं है, तो लागू होने के बाद में वो लागू हुई। जबकि पिछले तीन साल की जो बता रहा था, पहला ग्यारह सितंबर ग्यारह का, इसमें।